Class eleventh chapter number twenty geometric progression R D Sharma exercise twenty point five का क्वेश्चन नंबर इलेवन है। If A B C D are in J P prove that this are in G P. हमें क्या प्रूव करना है, हमें, हमें क्या दिया हुआ है कि A B C D G P में, तो हमें प्रूव करना है कि ये जो तीन नंबर्स हैं ये भी जी पी में होंगे। ठीक है, तो आप देखो ए बी सी डी ये चार टर्म्स जीपी में, अगर जीपी में है तो क्या हुआ होगा, मतलब क्या होगा कि इनके रेशियो सेम होंगे। सेकेंड टर्म का रेशियो फर्स्ट के साथ, थर्ड टर्म का रेशियो सेकेंड के साथ, इसी तरह से फोर्थ टर्म का रेशियो थर्ड के साथ इक्वल ही होंगे क्योंकि जीपी में। तो ये हो जाएगा सेकेंड टर्म का रेशियो फर्स्ट के साथ, थर्ड टर्म का रेशियो सेकेंड के साथ और फोर्थ टर्म का ratio second sorry sorry third के साथ। ये रेशियोज क्या होंगे, इक्वल होंगे, क्योंकि ये जो सीक्वेंस हमें दिया हुआ है कि जीपी में है, इसलिए। अच्छा, तो हम इस पर वापस आए। अब देखो हमको क्या प्रूफ करना है, हमको ये प्रूफ करना है कि ये जो सीक्वेंस है ना हमारे पास जीपी में है। तो हम ये कब, मतलब हम क्या करें कि ये प्रूफ हो जाए कि ये जो सीक्वेंस है वो जीपी में है। अगर आपको ऐसा बोला जाए कि आपके पास, हम्म, हम्म, ऐसा कर लेते हैं, थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा, एक्स वाई जेड है, आप इसको चेक करो कि आप ये जीपी में है कि नहीं, तो आप क्या करोगे, सेकेंड टर्म का रेशियो निकालोगे फर्स्ट के साथ और थर्ड टर्म का रेशियो निकालोगे सेकेंड टर्म के साथ। अगर ये सेम आ गया तो ये जीपी में हो जाएगा और सेम नहीं आया तो जीपी में नहीं होगा। लेकिन हमको यहाँ पे क्या, हमें तो प्रूव करना है ना कि ये जो सीक्वेंस है वो जीपी में है, तो हमें जीपी के लिए क्या प्रूव करना होगा कि इनके रे, अगर हमें, अब हम ऐसा बोलते कि अब आप चेक मत करो, अब प्रूव करो कि ये जो सीक्वेंस है जीपी में है, तो आप क्या करोगे, रेशियो निकालोगे सेकेंड टर्म का फर्स्ट टर्म के साथ और थर्ड टर्म का रेशियो सेकेंड के साथ, और दिखा दोगे कि दोनों इक्वल है। भैया दोनों रेशियो इक्वल है, तो इसलिए हमारे पास ये जो नंबर्स है ये जीपी में, ऐसे ही करेंगे। उसी तरह से अगर हमें ये प्रूफ करना है कि ये तीन नंबर जो है वो जीपी में है, हमें क्या प्रूफ करना पड़ेगा कि रेशियोज इक्वल है, मतलब सेकेंड टर्म का रेशियो फर्स्ट के साथ। टू प्रूफ हमें क्या प्रूफ करना पड़ेगा कि सेकेंड टर्म का रेशियो फर्स्ट के साथ B square C square upon में A square plus B square which is equal to third term का रेशियो सेकेंड के साथ।
यही प्रूफ करना पड़ेगा। मतलब इन दोनों का रेशियो इन दोनों के रेशियो के इक्वल है, तभी वो सीक्वेंस जीपी में हो पाएगा ना। अगर रेशियो सेम हो पाएगा, सेम होगा तभी तो सीक्वेंस है जो एपी में होगा। मतलब that is हमें क्या प्रूफ करना होगा, आप इसको इधर मल्टीप्लाई करो, इसको इधर मल्टीप्लाई कर लो, B square plus C square का whole square which is equal to A square plus B square C square plus D square. मतलब हमको ये प्रूफ करना पड़ेगा। अगर हमें ये प्रूफ करना है ना कि ये जो सीक्वेंस जीपी में है तो हमें ये प्रूफ करना पड़ेगा, ठीक है। और इस चीज़ को आप डायरेक्टली भी कह, कह सकते थे, क्योंकि मैंने आपको प्रॉपर्टी बताई थी ना, अगर X Y Z G P में हो तो this implies and back imply कि Y square equal to X Z. मतलब कि इम्प्लाइज और बैक इम्प्लाई का मतलब होता है कि अगर जीपी में है, अगर ये तीन नंबर जीपी में है तो ये इम्प्लाई करेगा, और अगर ऐसा हो रहा है ना, अगर ऐसा हो रहा है Y square equal to X Z तो ये इम्प्लाई करेगा इसको और ये करेगा इसको। मतलब अगर एक्स वाई जेड जीपी में तो आप ऐसा लिख सकते हो, अगर ऐसा आप लिख पा रहे हो तो then वो जो नंबर है वो जीपी में है, ठीक है। तो आप दिखा दो कि हम ऐसा लिख पा रहे हैं इसलिए वो नंबर जो है वो जीपी में है, ठीक है। तो आप दोनों तरह से कर सकते हैं। तो बेसिकली हमको ये प्रूव करना है। ये कैसे करेंगे, एक तो वो वाला कि आप ए को ए रख लो, बी को ए आर रख लो, मतलब जनरल टर्म्स से सी को ए आर स्क्वायर रख लो और डी को ए आर क्यूब रख लो, दोनों साइड आप अलग अलग रखो और सॉल्व करो, देखना दोनों सेम आ जाएगा तो बस प्रूफ हो जाएगा। और दूसरा कि आप प्रॉपर्टी का यूज कर लो, क्यों चार नंबर दिए हुए तो रेशियो सेम होंगे, वैसे कर लो। तो आप पहले आप देखो, आप आपके पास चार नंबर है तो तीन कंडीशन निकलेंगे। आप पहले इन दोनों को लो तो बी अपॉन में A which is equal to C upon में बी, तो this implies इसको इधर इसको इधर, तो ये हो जाएगा B square equal to A C. इसी तरह से इन दोनों को लोगे तो C upon B which is equal to D upon C, तो यहाँ से रिलेशन हमें मिलेगा C square equal to B D. अब देखो आपने इन दोनों को ले लिया, इन दोनों को ले लिया, अब आप इन दोनों को लो, बी अपॉन में A which is equal to D upon में सी, तो ये हो जाएगा B C which is equal to A D, ठीक है। हम्म, हम्म, ठीक है। तो आप एल एच एस ले लो, एल एच एस हमारा B square plus C square का whole square, B square, B square है ए सी, सी स्क्वायर है बी डी का whole square which is equal to, अब आप यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा दो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus two A B plus B square, तो ये हो जाएगा पहले इसका स्क्वायर तो ए सी का होल स्क्वायर प्लस फिर इसका स्क्वायर प्लस टू टाइम्स इन दोनों का प्रोडक्ट, That is. और आपको पता है अपने प्रॉपर्टी पर अगर a into b whole raise to power m रहे तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं a raise to power m b raise to power m, मतलब पावर जो होता है वो डिस्ट्रीब्यूटिव होते हैं। तो ये हो जाएगा ए की पावर टू सी की पावर टू, ये हो जाएगा बी की b square d square plus two A C. अच्छा एल एच एस को यहीं पर आप छोड़ दो अभी, इसे अभी यहीं पे रहना है, तो आप आर एच एस को थोड़ा सॉल्व कर लो। ये हो जाएगा a square plus b square into c square plus d square. अब देखो, अब इसके बाद तो हमें बेसिक वाले काम करने हैं, अब बस हमको ये प्रूव करना है, तो आप इसको ना किसी तरह किसी भी मेथड से प्रूव कर सकते हो, ठीक है। अब मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा a square c square plus a square d square, ये हो जाएगा plus b square c square plus b square d square. आप देखो एल एच एस में हमारे पास क्या ए स्क्वायर सी स्क्वायर और बी स्क्वायर डी स्क्वायर, ये दो टर्म्स तो हैं, तो आप इनको तो पहले ही साइड ही कर दो, इन इनमें तो हम कोई भी छेड़खानी करेंगे, इन्हें तो छेड़ेंगे ही नहीं, ठीक है। अब अब देखो यहाँ पे हो जाएगा ए डी और बी सी, तो प्रॉब्लम। अच्छा अब आप देखो बी सी को लिख सकते हो ना, ए डी लिख सकते हो, बी सी को ए डी लिख सकते हो ना, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर डी स्क्वायर। अब देखो इन स्क्वायरिंग करोगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बी सी का whole square which is equal to A D का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा b square c square equal to a square d square. तो आप बी स्क्वायर सी स्क्वायर को ए स्क्वायर डी स्क्वायर लिख सकते हो, तो ये हो जाएगा a square c square plus में बी स्क्वायर डी स्क्वायर और plus two a square d square. इसको आप रिलेशन नंबर टू बोलो। आप देखो ए सी और बी डी है, आप बी सी को क्या लिख सकते हो, बी सी को ए डी लिख सकते हो, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर डी स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो जाएगा, बस प्रूफ हो गया, ये हो जाएगा रिलेशन वन, ये रिलेशन टू। तो from one and two L H S equal to R H S, तो hence a square plus b square. अब देखो हमने प्रूफ कर दिया कि ये दोनों इक्वल, मतलब ये दोनों इक्वल मतलब कुछ ऐसा हो प्रॉपर्टीज होल्ड कर रहा है, तो अगर ये प्रॉपर्टी होल्ड कर रहा है देन हमारे पास क्या हो जाएगा, ये रेशियो होल्ड कर रहा है, मतलब ये रेशियो इक्वल है, और अगर ये रेशियो इक्वल है तो देन हमारे पास ये जो तीन नंबर थे वो जीपी में होंगे, ठीक है। That is R N G P. अब देख लो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
सेकेंड पार्ट है, सेकेंड पार्ट में हमें प्रूफ करना है कि A square minus B square, B square minus C square, C square minus D square are in E G P. तो हमको क्या प्रूफ करना पड़ेगा कि अगर हमें प्रूफ करना है कि ये जो सीक्वेंस है जीपी में है, तो हमें क्या प्रूफ करना पड़ेगा कि इन दोनों का रेशियो इन दोनों के रेशियो के इक्वल है, मतलब सेकेंड टर्म का रेशियो फर्स्ट के साथ, थर्ड टर्म का रेशियो सेकंड के साथ, दोनों रेशियोज इक्वल है। तो हमारे पास वो जो नंबर हो, मतलब ये जो तब जो ये जो सीक्वेंस हो गया ये जीपी में हो जाएगा, ठीक है। तो प्रूफ हमें क्या प्रूफ करना है कि रेशियोज इक्वल है, मतलब B square minus C square upon A square minus B square which is equal to C square minus D square upon B square minus C square, that is, इसको आप इधर सेट करो तो ये हो जाएगा B square minus C square का whole square which is equal to, इसको इधर सेट करो तो C square minus D square into A square minus B square, ठीक है। तुमको ये चीज़ प्रूफ करना है। तो अब देखो हमें दिया हुआ था कि ए बी सी डी जो है वो जी पी में है, जी अब देखो ये सारे नंबर जी पी में, तो जी पी में है तो क्या प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करें कि इनके रेशियो सेम है, इन दोनों का रेशियो, इन दोनों का रेशियो, इन दोनों का रेशियो सेम है, मतलब बी अपॉन में A equal C upon B which is equal to D upon C, ठीक है। तो आप पहले इन दोनों को ले लो, तो बी अपॉन में A which is equal to C upon B, तो this imply B square equal to A C, ये फर्स्ट रिलेशन हुआ। इसी तरह से इन दोनों को ले लो तो ये हो जाएगा सी अपॉन में B which is equal to D upon C, तो दिस इसको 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 इसको, तो C square equal to D B, एक रिलेशन ये और एक रिलेशन और आएगा हमारे पास इन दोनों की मदद से, बी अपॉन में A which is equal to D upon में सी, तो ये हो जाएगा B C equal to A D, ठीक है। अब देखो एक बार, तो अब देखो हमें ये प्रूफ करना है कि B square minus C square जो कि इक्वल हो जा इक्वल है C square minus D square into A square minus B square. तो आप क्या करो, एल एच एस ले लो, अब देखो हमने एल एच एस ही क्यों नहीं, आप चाहो तो आर एच एस भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, तो हम आर एच एस ही ले लेते हैं। फिर इस वाले केस में ना आपको दोनों साइड सॉल्व करनी सॉल्व करनी पड़ेगा, ठीक है, कोई आप ऐसे कर नहीं पाओगे। चलो हम पहले यही आर एच एस ही सॉल्व कर लेते हैं। C square minus D square into A square minus B square. आप मल्टीप्लाई करो, C square into A square, C square A square, इसको इसके साथ C square minus C square B square, इसको इसके साथ, तो minus D square A square minus D square into my minus B square, तो ये हो जाएगा डी स्क्वायर बी स्क्वायर, ठीक है। बी सी को आप ए डी लिख सकते हो, हम्म, तो ये हो जाएगा C square A square minus D square B square. अब आप देखो यहाँ पे B C equal to A D है, आप दोनों साइड स्क्वायरिंग कर लो, दोनों साइड स्क्वायरिंग करोगे तो क्या बनेगा, ये हो जाएगा B square C square equal to A square D square, ठीक है। या फिर आप सिंपली ऐसा समझो कि आप देखो ये सी बी है, सी बी को बी सी तो लिख ही सकते हैं, तो बी सी की जगह हमने ए डी रिप्लेस कर दिया, तो स्क्वायर था तो इसलिए स्क्वायर ही रहा। ये हो जाएगा minus A square D square, इसको भी आप लिख दो minus A square D square, interchange तो कर ही सकते हैं। तो ये हो जाएगा C square A square minus B square D square और minus two A square D square. अब आप इसको यहीं पे छोड़ दो, अब आप इसको सॉल्व करो तो ये हो जाएगा बी स्क्वायर, बी स्क्वायर की जगह A C minus C square की जगह डी बी। अब आप यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगाओ, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square minus two A B plus B square, तो ये हो जाएगा ए सी का होल स्क्वायर प्लस में डी बी का whole square minus two A B, तो ए ये पूरा और बी, तो ये हो जाएगा A square C square plus D square B square minus, अब आप देखो ये है बी, ये है सी, बी सी की जगह हम ए डी रिप्लेस कर सकते हैं, तो आप ए डी रिप्लेस कर दो, तो ये हो जाएगा minus two A square D square, ठीक है। अब देखो बी सी के जब अगर आप बी सी की जगह ए डी रिप्लेस करोगे ना तो देन यही बन जाएगा, ठीक है। तो from one and two we have कि L H S equal to R H S, तो हमने ये चीज़ प्रूव कर दिया। अगर ये चीज़ हमने प्रूव कर दिया मतलब ये तीन नंबर क्या हो जाएंगे, जी बी में हो जाएंगे। तो hence A square minus B square, B square minus C square, C square minus D square R A G B.
ठीक है, तो आप देख लो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सी पार्ट है, हमें ये प्रूफ करना है कि one upon A square plus B square, one upon B square plus C square, one upon C square plus D square are in G P. तो अगर हमें ये प्रूफ करना है कि ये जो तीन नंबर है जी पी है, इसके लिए हमें क्या प्रूफ करना पड़ेगा कि इन दोनों का रेशियो और इन दोनों का रेशियो इक्वल है। अगर रेशियो इक्वल हो तभी तो वो जो सीक्वेंस है वो जीपी में होती है। ठीक है, तो अब दिखाओ रेशियो, तो इन दोनों का रेशियो मतलब वन अपॉन में B square plus C square upon में one upon A square plus B square, इन दोनों का रेशियो और इन दोनों का ratio one upon C square plus D square upon one upon B square plus C square, that is ये ऊपर जाएगा और ये इसके साथ नीचे, तो ये हो जाएगा A square plus B square upon में B square plus C square which is equal to ये ऊपर B square plus C square upon में C square plus D square. That is हमें क्या प्रूफ करना होगा, इसको इधर इसको इधर, तो ये हो जाएगा B square plus C square का whole square which is equal to A square plus B square into C square plus square. ठीक है, तो हमें ये चीज़ प्रूफ करना पड़ेगी। अगर हमें ये प्रूफ करना है कि ये जीपी में, तो हमें ये प्रूफ करना पड़ेगा। ठीक है, तो करते हैं। इससे पहले हमें कुछ दिया हुआ था, क्या दिया हुआ था भैया, हमें दिया हुआ था कि ए बी सी डी जो है वो आर एन जी पी। तो अगर ये चार नंबर जी पी में है तो क्या होगा कि इनके रेशियोज सेम होंगे, मतलब सेकेंड टर्म का रेशियो फर्स्ट का बी अपॉन में, मतलब इन दोनों का रेशियो इन दोनों के रेशियो और इन दोनों के रेशियो के इक्वल होगा। ठीक है, मतलब फर्स्ट टर्म का रेशियो सेकेंड के साथ, सेकेंड टर्म का रेशियो थर्ड के साथ और थर्ड टर्म का रेशियो फोर्थ के साथ सेम होगा। तो अब देखो यहाँ से क्या रिलेशन बनेगा, अगर रेशियोज इक्वल है तो क्या रिलेशन बनेगा, तो आप पहले इन दोनों को ले लो, तो ये हो जाएगा बी अपॉन में A which is equal to C upon में बी, तो this imply इसको इधर इसको इधर, तो ये हो जाएगा B into B B square which is equal to A C. ये पहला रिलेशन। अब इन दोनों को लो तो ये हो जाएगा सी अपॉन में B which is equal to D upon में सी, तो this imply इसको इधर इसको इधर, तो ये हो जाएगा C square equal to B D. ये हो गया सेकेंड रिलेशन। इसी तरह से आप इन दोनों को अब ले लो, तो ये हो जाएगा बी अपॉन में A which is equal to D upon C, तो this imply इसको इधर इसको इधर, B C equal to A D. ठीक है, तो ये रिलेशन।
अब हम क्या करेंगे, अब देखो आप, मैंने आपको दो तरीके से प्रूफ करना बताया, एक तो प्रॉपर्टी का मदद ले लो, दैट इज कि रेशियो सेम होते हैं, और दूसरा कि जनरल टर्म का मदद ले लो कि आप ए फर्स्ट टर्म है तो फर्स्ट टर्म तो ए ही होता है, बी है सेकेंड टर्म, सेकेंड टर्म क्या होता है ए आर होता है, सी हो, सी है थर्ड टर्म और थर्ड टर्म क्या होता है ए आर स्क्वायर होता है, डी है फोर्थ टर्म और फोर्थ टर्म होता है ए आर क्यूब। इन सारे की वैल्यूज यहाँ पे पुट करो एल एच एस में और फिर आर एच एस में, और दिखा दो कि दोनों अलग अलग नहीं है, दोनों सेम है, तो बस प्रूफ हो जाएगा। ऐसे भी आप कर सकते हो, ठीक है, कोई इशू नहीं है हम अगर ऐसे वैसे करें तो, ठीक है। फिलहाल हम प्रूफ तो ऐसे ही करेंगे। तो आप एल एच एस को ले लो। अब देखो इसके बाद आप देखो मैं इतने सारे करा रहा हूँ, आप डायरेक्टली भी कर सकते हो। मैंने आपको क्या पता है, आपने प्रॉपर्टी पढ़ी ना, अगर तीन नंबर जीपी में हो तो रिलेशन क्या बनता है, y square equal to x z. अगर ये रिलेशन बन रही है ना तो ये जो तीन नंबर्स होंगे वो जीपी में होंगे, ठीक है। अगर तीन नंबर जीपी में तो ये रिलेशन बनेगा बनेगा, और अगर ऐसा रिलेशन बन रहा है ना तो ये तीन नंबर जीपी में। जब मैंने आपको प्रूफ कराया होगा वहाँ पे स्टेटमेंट में मैंने इफ एंड ओनली इफ लिखाया होगा। इफ एंड ओनली इफ का मतलब होता है कि दोनों साइड से ट्रू है, ठीक है, दोनों साइड से ट्रू है, सिर्फ एक साइड से ट्रू नहीं, दोनों साइड से ट्रू है। अगर आप ऐसा है तो ऐसा बोल सकते हो, ऐसा है तो ऐसा बोल सकते हो, ठीक है। तो अगर हमें ये दिखाना हो कि अगर कोई तीन नंबर जीपी में है, तो अगर हम ये चीज़ दिखा देते हैं ना, देन वो हमारे पास तीन नंबर जो ये तीन नंबर जो होंगे वो जीपी में होंगे, ठीक है। तो हमें बस ये दिखाना है कि ये इक्वल है, तो आप इस दोनों को इक्वल दिखाने के लिए आप एल एच एस को लो पहले। अभी तक हमने जैसे फर्स्ट पार्ट में करा, सेकंड पार्ट वैसे ही करेंगे, ये भी उसी टाइप के, उसी टाइप का है। तो आप यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा दो, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus two A B plus B square. तो ये हो जाएगा बी स्क्वायर का स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर का स्क्वायर प्लस में two B square C square. अब देखो बी स्क्वायर की जगह आप क्या रिप्लेस कर सकते हो, ए सी, सी स्क्वायर की जगह आप रिप्लेस कर सकते हो बी डी। इसी तरह से बी सी के जगह आप ए डी रिप्लेस कर सकते हो, तो ये हो जाएगा, इसके जगह हमने ए डी रिप्लेस कर दिया, ठीक है। तो ये हो जाएगा A square C square plus B square D square और plus two A square B square, ये हो गया एल एच एस। आप इसी तरह से आर एच एस को सॉल्व करो, आर एच एस है A square plus B square into C square plus D square. अब मल्टीप्लाई करो A square into C square, A square C square, इसको इसके साथ, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर डी स्क्वायर, इसको इसके साथ, तो बी स्क्वायर सी स्क्वायर और इसको इसके साथ बी स्क्वायर डी स्क्वायर।
ठीक है। अब देखो आपने एल एच एस को सॉल्व करा तो क्या बना है, A A square C square जो कि है यहाँ पे, बी स्क्वायर डी स्क्वायर जो कि है यहाँ पर, प्लस में A square D square plus में बी स्क्वायर सी स्क्वायर। अब देखो यहाँ पे two times A square D square है, लेकिन यहाँ पे तो टू टाइम्स नहीं है, एक ही है, तो हमें दो बनाने पड़ेंगे। वो कैसे बनाएंगे, तो आप देखो हम बी सी की जगह ए डी रिप्लेस कर सकते हैं ना। हमारे पास क्या है, B C equal to A D, तो अगर हम दोनों साइड स्क्वायरिंग कर लें तो ये हो जाएगा बी सी का whole square equal to A D का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा B square C square which is equal to A square D square. तो अब देखो बी स्क्वायर सी स्क्वायर की जगह हम टू लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा A square C square plus में B square D square two A D, ठीक है। तो अब देखो इसको रिलेशन वन, अब यहाँ पे भी स्क्वायर लगा लो, तो आप फ्रॉम वन एंड टू हम क्या बोल सकते हैं कि L H S equal to R H S. तो अब देखिए ये दोनों इक्वल हो गए, तो अगर ये दोनों इक्वल हो गए तो देना हमारे पास ये जो सीक्वेंस है ये जी पी में हो जाएगी। Hence B square C square one upon C square plus D square are in ये। तो अब देख लो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट डी पार्ट है। डी पार्ट में हमें ये प्रूव करना है कि A square B square plus C square A B B C C D and B square C square D square are in G P. मैं इसको थोड़ा अच्छे से करा देता हूँ। We have to show that, हमें क्या दिखाना है, A square plus B square plus C square A B plus B C plus C D B square plus C square plus D square are in G P. हमें ये प्रूफ करना है, ठीक है। We have to show that this, that is we need to show that. तो इसके लिए हमें क्या दिखाने की ज़रूरत है, हमको दिखाना है कि ये जो सीक्वेंस है जीपी में, इसके लिए नीड क्या है, हमें क्या दिखानी पड़ेगी कि रेशियो सेम है, इन दोनों का ratio A B plus B C plus में सी डी अपॉन ये A square plus B square plus C square और इन दोनों का रेशियो बी थर्ड टर्म का रेशियो सेकेंड टर्म के साथ, B square plus C square plus D square upon A B plus B C plus C D, इन दोनों का रेशियो सेम है, हमें ये दिखानी पड़ेगी इसको जीपी में। That is आप इसको इधर मल्टीप्लाई कर लो, इसको इधर कर लो, तो A B plus B C plus C D का whole square which is equal to ये इधर जाएगा तो A square plus B square plus C square into B square plus C square plus D square. ठीक है, हमें ये प्रूफ करना। और हमें क्या दिया हुआ है, हमें ये दिया हुआ है कि ए बी सी डी जो है वो जीपी में है, तो जीपी में है तो क्या होगा कि रेशियो सेम होगा, इन दोनों का रेशियो, इन दोनों का रेशियो और इन दोनों के रेशियो सारा इक्वल होगा। ठीक है, सेकेंड टर्म का अगर कोई भी नंबर जीपी में तो सेकेंड टर्म का रेशियो फर्स्ट के साथ, थर्ड टर्म का रेशियो सेकेंड के साथ और लास्ट टर्म का रेशियो थर्ड के साथ सेम होगा। तो आप पहले इन दोनों को ले लो, तो यहाँ से हमें एक रिलेशन मिलेगी B A equal to C upon में बी, तो this implies कि B square equal to A C. इसी तरह से आप इन दोनों का, इन दोनों नंबर मतलब इन दोनों टर्म्स का रिलेशन बना लो, तो सी अपॉन में B which is equal to D upon C, तो this implies इसको इधर इसको इधर, C square equal to D D B, C square equal to D B. फिर हम इन दोनों का, इन दोनों को ले लो, तो बी अपॉन में A which is equal to D upon C which is equal to B C upon में A D, B C equal to A D. तुम्हारे पास ये जो ये कुछ रिलेशंस है, अब हमें ये चीज़ प्रूफ करनी है। तो आप सोचो हम एल एच एस से चले या आर एच एस से चले। तो आप पहले आर एच एस ले लो, R H S A square plus B square plus C square into B square plus C square plus D square. तो आप मल्टीप्लाई कर लो सिंपली, इन दोनों को करो तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर, फिर इन दोनों को ए स्क्वायर सी स्क्वायर, इन दोनों को, इन दोनों को ए स्क्वायर डी स्क्वायर, इसको तो ये हो जाएगा बी की पावर फोर, ये हो जाएगा B square C square B square D square.
C square B square C की पावर फोर और ये हो जाएगा सी स्क्वायर डी सी। ठीक है, हमें क्या प्रूव करना है कि आप इसको ना साइड में ओपन कर लो तो आपको ना ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे ना एल एच एस को हम ओपन कर ले रहे हैं थोड़ा सा, A B plus B C plus C D का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे आप A plus B plus C का होल स्क्वायर लगाओ, A plus B plus C का होल स्क्वायर होता है A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus में टू सी ए, ये होता है A plus B plus C का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे भी आप यहाँ लगाओ तो पहले ए बी का whole square plus B C का होल स्क्वायर, पहले इन सारे का होल स्क्वायर और प्लस टू इन दोनों का प्रोडक्ट, तो ये हो जाएगा A B B C plus two इन दोनों का product B C C D plus two और फिर इन दोनों A B into C D. तो ये हो जाएगा A square B square, power distribute हो जाते हैं, दोनों पे पावर आ जाएंगे ये भी, तो ये हो जाएगा बी स्क्वायर सी स्क्वायर और ये हो जाएगा C square D square plus two. अब आप देखो ए बी मतलब ये हो जाएगा ए बी स्क्वायर सी, हाँ ये ठीक है, ये हो जाएगा two B C square D, ये हो जाएगा two A B C D. यहाँ तक आप देख लो एक बार, फिर हम फर्दर आगे प्रोसीड करेंगे। अब देखो हमें ए स्क्वायर बी स्क्वायर यहाँ पे है तो इसे तो हम नहीं छेड़ेंगे। फिर हमें चाहिए था बी स्क्वायर सी स्क्वायर, जो कि हमें अब देखो जो हमें मिलते जा रहा है ना उसको हम एक ब्रैकेट में कर लेते हैं, सो that कि हम उसे छेड़ेंगे नहीं। तो इसको भी B square C square B square C square ये रहा, इसको भी अंदर डालो, C square D square C square D square C square D square कहीं पर है, सी स्क्वायर डी स्क्वायर, हाँ ये रहा, प्लस अब हम चाहिए, हमें चाहिए टू, अब आप देखो, आप ना, हम्म, मैं कहाँ पे क्लीन करूँ, यहाँ पे आप देखो, हम ना two A B square C को ना ऐसा भी लिख सकते हैं, इस चीज़ को हम ऐसा लिख सकते हैं टू, मतलब बी स्क्वायर की जगह ए सी रिप्लेस कर दो। आप देखो बी स्क्वायर की जगह क्या ए सी है, तो हम ए सी बी स्क्वायर की जगह हम ए सी रिप्लेस कर सकते हैं ना, तो ये हो जाएगा two A A C into C, तो ये हो जाएगा टू ए स्क्वायर और ये हो जाएगा C square, that is it. तो हम इसके जगह ऐसा लिख सकते हैं two A square C square, ठीक है। तो हमें two A square C square चाहिए, तो हम देखो हमें एक तो ये नज़र आ रहा है ए स्क्वायर सी स्क्वायर और बी की पावर फोर, इन दोनों को अगर हम मिक्स कर दें तो ये बन जाएगा two A square C square. अब वो कैसे बना भैया, अब देखो मैं कुछ ज़्यादा ही गंदा कर दे रहा हूँ, अब थोड़ा सा मैनेज कर लेना। यहाँ पे आप देखो आपके पास क्या है, B square equal to A C है, हम अगर दोनों साइड स्क्वायरिंग कर दें तो ये हो जाएगा बी की पावर फोर और ये हो जाएगा ए स्क्वायर सी स्क्वायर। तो हम बी की पावर फोर के जगह रिप्लेस कर सकते हैं ए स्क्वायर सी स्क्वायर, बिल्कुल कर सकते हैं भैया, बिल्कुल कर सकते हो आप। तो अब देखो ए स्क्वायर सी स्क्वायर और A square C square, two times A square C square, ठीक है। उसी तरह से आप देखो यहाँ पर, आप देखो ये वाले, ये वाले चीज़ को आप क्या लिख सकते हो। अब देखो सी स्क्वायर है ना, सी स्क्वायर की जगह हम बी डी रिप्लेस कर पाएंगे, तो हम two B C square D के जगह क्या लिख सकते हैं, टू, इन सब सारे का कोई मतलब, ठीक है, ऐसे लाइन ड्रॉ कर दे रहा हूँ, ठीक है, ये ऐसे रफ वर्क है। तो अब देखो सी स्क्वायर, सी स्क्वायर को हम लिख सकते हैं बी डी लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा बी, यहाँ पे बी डी और दैट इज डी, तो ये हो जाएगा two B square D square, ठीक है। तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं two B square D square, two B square D square. अब आप two B square D square ढूंढो, two B square D square ढूंढो, two B square D square ढूंढो, बी स्क्वायर। अब एक दो, एक तो यहाँ पर है मेरे पास और दूसरा, दूसरा हाँ, और दूसरा सी की पावर फोर, हम सी की पावर फोर को लिख सकते हैं बी स्क्वायर डी स्क्वायर, तो ये बी स्क्वायर डी स्क्वायर और ये बी स्क्वायर डी स्क्वायर। भैया ये कैसे लिख दिया आपने भाई, देखो इस इन दोनों तरफ स्क्वायर करोगे तो सी स्क्वायर का स्क्वायर करोगे सी की पावर फोर, और ये हो जाएगा बी डी का होल स्क्वायर, और इसको अगर हम इन दोनों पे पावर अलग अलग करें तो ये हो जाएगा B square D square, that is it, ठीक है।
तो B square D square plus में बी स्क्वायर डी स्क्वायर, ये हो जाएगा two times B square D square plus, अब पीछे क्या रहता, अब तो हमने सारा यूज़ कर ही लिया। देखो इन, अब एक टर्म ये रहता है और एक टर्म ये रहता है, बस दो ही टर्म रहते हैं, दो ही टर्म बचता है। तुम देखो ए स्क्वायर डी स्क्वायर, अगर आप देखो इसको क्या लिख सकते हो, इस पूरे के जगह आप क्या रिप्लेस कर सकते हो, ये हो जाएगा टू ए बी। तो मैं यहाँ पे आपको बता ही देता हूँ, देखो यहाँ पे ये हमारे पास हमें लिखना है किसे, टू ए बी और सी डी है, ठीक है, टू ए बी और सी डी है, तो आप लिखो टू ए बी सी या बी डी, और बी सी के जगह क्या रिप्लेस कर दो, ए डी रिप्लेस कर दो। अब देखो बी सी के जगह हम ए डी लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा टू ए डी, तो ये हो जाएगा two A square D square, इसके जगह हम लिख सकते हैं two A square D square. तो अब हमें two A square D square चाहिए, वो कहाँ से आएगा भैया, वो तो बहुत आसान है। अब देखो ये क्या है, इसके जगह आप लिख सकते हो ए स्क्वायर डी स्क्वायर। अब वो कैसे, ये है बी स्क्वायर सी स्क्वायर, मतलब बी सी का होल स्क्वायर, और बी सी की वैल्यू है ए डी, तो ये हो जाएगा ए डी का होल स्क्वायर, और ए डी का होल स्क्वायर का मतलब है A square D square exactly. तो ये हो जाएगा two A square D square, A square D square और ए स्क्वायर डी स्क्वायर, हो गया प्रूफ। इस पूरे को आप लिख सकते हो A B plus B C plus C D का होल स्क्वायर। और ये सोचते ना ना कैसे हमने ऐसा लिख दिया, इसमें भी सोचने की क्या ज़रूरत है, आप खुद सोचो ना। हमने इसको ओपन करा था तो ये बना था, और इसी चीज़ को हमने यहाँ पे बना दिया, तो इस चीज़ से हम यहाँ पे लिख नहीं सकते, लिख सकते हैं ना, तो यही करा है मैंने। क्या कहा कि इस वाले पूरे चीज़ को हमने यहाँ पर बनाया, ठीक है, ये और ये दोनों तो इक्वल है ना, इसी को तो हमने प्रोसीड करके यहाँ तक पहुँचे हैं, इसी को हमने मतलब मैनिपुलेट करके यहाँ तक पहुँचे हैं। तो अगर हम इस वापस से यहाँ पे मतलब इस पूरे को ये लिख सकता है ना, तो बिल्कुल लिख दिया, ठीक है। I hope आपको समझ आया होगा। तो आप देखो एक बार, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, if A minus B, B minus C, C minus A are in G P, then prove that A plus B plus C का whole square which is equal to three times A B plus B C plus C. हमें ये से प्रूव करना है। अगर ये जी पी में तो हमें ये प्रूव करना है, सिंपल है। अब देखो हमें क्या दिया दिया हुआ है कि A B, A minus B, B minus C, C minus A जो कि है वो जी पी में। तो अगर एक्स वाई मतलब ऐसा आपने पढ़ा होगा ए बी सी अगर जी पी में हो, अगर तीन नंबर जी पी में हो तो रिलेशन क्या बनता है, B square equal to A C, मतलब बीच वाले का स्क्वायर जो कि इक्वल होता है इन दोनों साइड वाले के प्रोडक्ट। ठीक है, यहीं पे ये भी कर लो तो हो जाएगा बी माइनस सी का whole square which is equal to A minus B into C minus A. हम आते हैं इस पर, आप थोड़ा सा इसको सॉल्व कर लो आगे। अब यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगाओ तो A square minus A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है, A square minus two A B plus B square. ठीक है, तो ये हो जाएगा B square minus two B C plus C square which is equal to, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, A C minus A square minus B C और प्लस ए बी। ठीक है, अब आप इस ए स्क्वायर को इधर ले आओ, इस ए स्क्वायर को इधर लेकर आओ तो A square B square plus C square which is equal to, इसको आप उधर शिफ्ट करो। क्यों कर रहे हैं मैं आपको एक्सप्लेन एक्सप्लेन करता हूँ, या फिर आप रहने दो, मैं पहले अगर मैं ये पहले ये कर दूँ ना तो आपको लगेगा भैया भैया आप आपने तो रट के आया था इसलिए आपने पहले कर लिया। कोई नहीं, आप पहले इसको लेकर चलो, हम एल एच एस ले लेते हैं। ठीक है, क्योंकि एल एच एस को अगर हम ओपन करें तो बहुत मस्त लंबा हो जाएगा, ये वाला थोड़ा छोटा हो जाएगा तो लंबे वाले हम ले लेंथ में जो लंबा रहा है वह लेते हैं, तो इसलिए हम एल एच एस को ले लो। A plus B plus C का whole square, A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होता है, A plus B plus C का होल स्क्वायर होता है A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C, यही होता है, ये होता है ना, ठीक, फिर ठीक है। तो ये हो जाएगा A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two A. मैंने कुछ करा है क्या? कुछ भी तो नहीं करा है, बस <laughs> ओपन ही तो करा है इसे। अब आप देखो हमें, अब देखो हमें A B B C C A चाहिए ही चाहिए, हमें प्रूफ में A B B C C A चाहिए, A B B C C A चाहिए।
ठीक है, उसे हमने रहने दिया। यहाँ से हमने टू कॉमन कर लिया, तो ये हो गया A B plus B C plus C A. अब हम इसकी वैल्यू चाहिए हमें, तो इसकी वैल्यू आप देखो हम यहाँ से निकाल ले रहे हैं, बस इसकी वैल्यू निकाल कर यहाँ पर रिप्लेस करेंगे, प्रूफ हो जाएगा। तो इसलिए आप उस टू बी सी को उधर शिफ्ट कर दो, तो ये हो जाएगा A C minus B C plus A B, ये उधर जाएगा तो ये हो जाएगा टू बी सी प्लस का, तो ये हो जाएगा A square plus B square plus C square which is equal to two B C minus B C B C. हमने थोड़ा अरेंज करके लिख दिया, ठीक है। अब देखो हमने ए बी को पहले लिख दिया, ए सी को बाद में लिख दिया और two B C minus B C को बी सी को बीच में लिख दिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई इशू नहीं। अब हम इसकी वैल्यू जो कि ये है यहाँ पर रिप्लेस कर रहे हैं, A B plus B C plus A C plus two A B plus B C plus A C, फिर सी, तो अब इसको सी ए लिख लो, क्या ही दिक्कत है। तो one plus two three proof हो गया, ठीक है। तो आप देख लो एक बार।